Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम आज nawachand और gopichand lok katha को पढ़ेंगे और उसका हिंदी अनुवाद करेंगे। और वीडियो को शुरू करने से पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि जब तक आप पूरा कहानी को पढ़ेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, आप इसका क्वेश्चन आंसर नहीं कर पाइएगा। बहुत से लोग शॉर्टकट में हिंदी में पढ़ ले रहे हैं, उससे आप क्वेश्चन आंसर नहीं कर पाइएगा, क्योंकि कोई भी लाइन को उठा के एक क्वेश्चन बना देगा, आप आंसर नहीं कर पाइएगा। इसलिए एक एक लाइन को समझिए और कहानी को पूरा ध्यान से सुनिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं nawachand और gopichand। ये लोक कथा इन दो भाइयों पर आधारित है। इन्हीं दो भाइयों के बारे में इसमें कहा गया है। बहुत दिनक बात जैसन कबनैत करे ना, हसुआ ऐसन टेढ़ा कि टेकुआ ऐसन सोझ, डगर डगर सगड़ जाए तो घर घर झगड़ लगाए। देखिए, जब तक पूरा कहानी आप नहीं समझिएगा, इसका अर्थ भी आप नहीं समझिएगा, लेकिन मोटा मोटी हम बता देते हैं कि बहुत दिन का बात है, जैसा आदमी करता है, हसुआ के जैसा टेढ़ा और टेकुआ के जैसा सीधा, डगर डगर सगड़ जाए। सगड़ कहते हैं बैलगाड़ी को, रास्ता, डगर कहते हैं रास्ता को, यानी कि रास्ता रास्ता सगड़ जाता है तो घर घर झगड़ लगाए, तो वह घर ही घर में क्या करता है, झगड़ यानी कि लड़ाई लगाता है। ईसन एक ठो नगर रहे जहाँ एक लखपति राजा राज करत रहे। एक ऐसा नगर था जहाँ एक लखपति राजा राज करते थे। उकर एक सुंदर रानी और दू झन बेटा मन रहे। उसकी एक सुंदर सी रानी थी और उसके दो बेटे थे, nawachand और gopichand। कैसन होते होते राजा गरीब होए के मर गेलक और रानियों उकर सती भेलक। कैसे कैसे होते होते क्या हुआ कि राजा गरीब होके मर गया और रानी भी उसकी क्या हो गई, सती हो गई। दियो बेटा मन एकला बाँचल मगर ऊ मन का खाबे, कैसे जीबे, कैसन जीबे। दोनों बेटा लोग अकेले बच गया, लेकिन वो लोग क्या खाएगा और कैसे जिएगा। से बड़ भाई छोट भाई के कहलक, ए भैया अब हियाँ हमर कोनो ठाव ठेकान नहीं बुझात है। बड़ा भाई छोटा भाई से क्या कहता है कि ए भाई अब हमारा यहाँ कोनो ठाव ठेकान यानी कि ठर ठिकाना नहीं लग रहा है, से चल परदेश जाब और कोनो लखे कमाब खाब। सो चलिए परदेश जाएंगे और किसी तरह से कमाएंगे खाएंगे। दियो भाई अपन बाँचल खुचल चीज बसुत मन के बांधल छांदल और परदेश निकलल। दोनों भाई क्या किया, अपना बचा खुचा जो भी वस्तु था, सामान था, उसको बांधता है और परदेश के लिए निकल पड़ता है। बेचारा मन डहर डहर भीख मांगते खाते खाते जाए लागल। वो बेचारा लोग क्या कर रहा था, रास्ते रास्ता में भीख मांगता था और खाते खाते जाने लगा। सेहो डहर बड़ा लंबा गढ़ा है, सुताए तो टिकराए बिहान, टिकराए सुताए तो गढ़ाए बिहान। वो रास्ता बहुत ही लंबा था, वो सुबह चलते थे तो शाम हो जाता था और शाम को चलते थे तो सुबह हो जाता था।
कई एकम अगम पहाड़ और अखंड बनो पार करे भेलक, यानी कि उनको रास्ता इतना कठिन था कि उनको कितना ऊंचा ऊंचा पहाड़ और अखंड वन को पार करना पड़ा, जंगल को पार करना पड़ा, जहाँ की अनगिनत डर भय कर बात ईसन की कोरकोटा पतई गिरे ठाए तो बूढ़ा बाघ करे हाय। जहाँ की बहुत ही अनगिनत, बहुत ही ज़्यादा डर भय का बात था। कोरकोटा एक पतई होता है, पत्ता होता है, वो बड़ा सा होता है, वो सूख के गिरता है ना तो उसका थोड़ा ज़्यादा आवाज़ करता है, रट रट या ठाए ठाए करके आवाज़ करेगा। तो क्या कर रहा है, बोल रहा है कि कोरकटा पतई गिरे ठाए ठाए ऐसे आवाज़ करता था। तो उधर बूढ़ा बाघ क्या करता था, हाँ आवाज़ करता था। जाते जाते तीन महीना दिन गुजर गलक। जाते जाते कितना दिन गुजर गया उन लोग को, तीन महीना दिन गुजर गया। और छोड़ा मन एक अनजान राज्य में ऊपर होले, और वो दोनों लड़का लोग क्या हुआ, एक अनजान सा राज्य में पहुंच गए। ऊपर होले माने कि एक अनजान राज्य में पहुंच गए। उ राज कर आदमी मनक दिन बड़ा आफत में बीतत रहे, काहे कि एक राकस उमन के धैर धैर के खात रहे। उन लोगों का जो जिंदगी था, समय था, वो दिन था, वो बहुत ही आफत यानी कि मुश्किल में बीत रहा था, क्योंकि एक राकस वो लोग को क्या कर रहा था, धैर धैर के खात रहे, यानी कि पकड़ पकड़ के खा रहा था। से उमन के दिन रात एके चिंता की राकत से प्राण कैसे बची, राकस से प्राण कैसे बची। सो उन लोग को दिन रात बस एक ही चिंता सताता था कि हम लोग का जान जो है, प्राण है, वो कैसे राकस से बचेगा। रात के कोई आदमी बाहरे पिंडा चाहे गोझी में नहीं सुतत रहे, काहे कि घर बाहरे सुतैया मन के राकस से नहीं बाचत रहे। रात को बाहर में पिंडा जो बना होता है बैठने के लिए या सोने के लिए, उसमें कोई भी नहीं सोता था, क्योंकि घर के बाहर सोने वालों को राकस नहीं छोड़ता था। गोटा राज्य में यह हालत रहे, पूरे राज्य में यही हालत था। nawachand और gopichand सांझ सांझ उ राज्य में पहुँचल, हार एक गांव में डेरा करे गेल। क्या हुआ, nawachand और gopichand दोनों भाई शाम शाम में उस राज्य में पहुंचते हैं और एक गांव में जाके डेरा करने का सोचते हैं, डेरा करने के लिए गए। उमन एगोट आदमी कर घर गेल और डेरा मांगले। वो लोग एक आदमी के घर में गए और डेरा मांगने लगे। घर मऊआर कहलक, ए बाबू मोर घरे ठाव नखे से तोहरे ऊ घर जावा। घर मऊआर यानी कि मालिक, घर का जो मालिक था वो कहता है, ए बाबू हम मेरा पास ठाव यानी कि जगह नहीं है, से तुम लोग वो घर जाओ। छोड़मन हुआ गेल तो हुआ उमन के कहल गेला कि तोहरे ऊ घर जावा। जब लड़का लोग वहाँ दोनों भाई गया तो वहाँ भी यही बात बोल दिया कि उस घर में जाओ। उमन जे घर गेला तहाँ उमन के वह जवाब मिला। वो लोग जिस घर में जाते थे उन लोगों को यही जवाब मिलता था कि उस घर में जाइए। बात रहे कि राकस का डरे केव ना तो बाहरे सुतत रहें बात क्या था कि राकस के डर से कोई बाहर ना सोता था और ना किसी को सोने देता था, ना दोसर मन के सुते देत रहे। हिने छोटका छोड़ा ठो अनैत थक जा रहे और आगे गोड़े उठाए नहीं पारत रहे। इधर जो छोटा लड़का था वो अनैत यानी कि बहुत ज़्यादा थक गया था और गोड़े उठाए नहीं पारत रहे, यानी कि पैर ही नहीं उठाने सक रहा था, इतना थक गया था। से बड़ा मुश्किल से उन्होंने एक रानी बुढ़िया कर घरे आलाए और डेरा मांगले। फिर क्या हुआ, बहुत मुश्किल से वो लोग एक रानी बुढ़िया कहते हैं जिसका पति मर गया हो, ऐसी बुढ़िया को रानी बुढ़िया कहते हैं, के घर गए और डेरा मांगने लगे। बुढ़ियायो डेरा देख नहीं खोजत रहे, मगर बड़ा बड़ छोड़ा ठो कहलक ए माए दया करूं। बुढ़िया भी डेरा नहीं देना चाह रही थी, लेकिन बड़ा भाई क्या कहता है, बड़ा लड़का कहता है कि ए माँ दया कीजिए, मोर छोट भाई थक के लेट लेटा हो जाए है। मेरा छोटा भाई जो है थक के एकदम nagpuri में कादो हो गया है, वैसा हो गया, मतलब एकदम बहुत ज़्यादा थक गया था, लेट लेटा हो, हो गया था और तनिको चले के नहीं पा रहे थे और थोड़ा सा भी चलने नहीं सक रहा है कि, क्योंकि वह बहुत ज़्यादा थक गया है। आज रात भर अपन पिंडा में रह देव। क्या कह रहा है बड़ा भाई कि आज रात भर के लिए अपना पिंडा पीड़ा जो है उसमें रहने के लिए दीजिए। काल बड़े बिहाने हमरे पिंडा राउर के खाली कर देव। क्या कह रहे हैं कि कल सुबह ही हम आपका पीड़ा जो है, पिंडा जो है उसको खाली कर देंगे। तब बुढ़िया कहलक ए बाबू मन, मैं तो तोहरे के जरूर रह देतो, मगर आज कल राज में बड़ा विपरीत पैर है। बुढ़िया क्या कहती है कि ए बाबू लोग, मैं तो तुम लोगों को ज़रूर रहने के लिए देती, मगर आजकल इस राज्य में बहुत ही बड़ा विपत्ति पड़ गया है। एक ठो भयानक राक्षस कहाँ ले आए धमक है और बहुत आदमी मन के धैर धैर के खाए चुक है। क्या कह रही है कि एक भयानक राक्षस यानी कि राक्षस यहाँ आ गया है और धमक है, आए धमक है यानी कि आ पहुंचा है और बहुत आदमी मन के धैर धैर के खाए चुके है, यानी कि बहुत आदमी को पकड़ पकड़ के खा चुका है। वो राती खन गांव में भूलेला और जेके पावेला सेखे है खाएला। और रात में क्या करता है, गांव में भूलता है इधर उधर और जिसको पाता है उसी को खाता है। वो भात बियारी होते ना होते पहुंची से तोहरे हिया ना रहा। क्या कह रही है कि बियारी कहते हैं रात का खाना को, तो वह रात के खाने के समय होते होते वो पहुंच जाएगा, इसलिए तुम लोग यहाँ मत रहो। बड़ छोड़ा कह घुरालक ए माए रावरे मत डराओ। बड़ा लड़का क्या कह रहा है, बड़ा लड़का कह रहा है कि ए माँ आप मत डरिए, राकस हमरे कोनो नहीं करी, राकस हमारा कुछ नहीं करेगा। वो आवी होल हमर खाड़ा फेरिए के देख के पाछे फिरी। क्या कह रहा है कि वो अगर आएगा तो मेरा खाड़ा फेरिए को, खाड़ा को देख के पीछे लौट जाएगा। बुढ़िया राम सुनलक हार कहलक ए बाबू मन, राकस जखन आवेक लागेला सेखन आसे पासे कर सब जीव जंतु उकर शब्द के सुन के सन हो जाए ना। बुढ़िया क्या कहती है कि उन लोगों का बात को सुनती और कहती है, बाबू राकस यानी कि राक्षस जिस समय आता है, आने लगता है, उस समय आसपास का सभी जीव जंतु उसका शब्द को, आवाज़ को सुन के सन्न हो जाते हैं। राकस तरे ऊपरे दांत कर के रट रट चबाते आवेला, सेखन शब्दे के सुन के प्राण उड़ेक नियर होएला। क्या बोल रही है बुढ़िया कि राकस यानी कि राक्षस जब भी आता है तो अपना दांत को ऐसा रट रट आवाज़ निकालता है दांत से और चबाते आता है। उसी समय उस आवाज़ को सुन के सबका प्राण जो है निकलने लगता है, उड़ने के जैसा होने लगता है। वो कैसनो जीव के धैर्य के की चीर फाड़ के मुंह में तुबेला और खाएला। क्या करता है वह, कोई भी जीव हो उसको पकड़ लेता है और चीर फाड़ के मुंह में रख लेता है और क्या करता है, खाता है। से तोहरे बेकार प्राण ना दवा। बुढ़िया क्या कह रही कि सो तुम लोग बेकार में अपना प्राण मत दो, जिद ना करा, मोर कहल माना और जल्दी चल जाओ। बुढ़िया कह रही कि जिद मत कीजिए, मत करो और मेरी बात मानो और तुम लोग यहाँ से चले जाओ। बड़ छोड़ा कहलक, ए माय रावरे ना डराओ, हमरे के राकस के देखे देव। बड़ा लड़का फिर से क्या कहता है कि ए माँ आप मत डरिए, हमको राकस को देखने दीजिए, यानी कि राक्षस को देखने दीजिए। अब कौन होक हमरे हियाँ ले कहूँ और नहीं जाब, अब कुछ भी होगा अब हम लोग यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे। ईसन कह के दियो भाई जबरदस्ती पिंडा ऊपरे चढ़ल। ऐसा कहकर दोनों भाई जबरदस्ती पिंडा के ऊपर चढ़ गए और अपन गठरी मोटरी मन के मड़ाए के सुताए बैसलें। क्या किया, अपना जो मोटरी था, गठरी मोटरी था, उसको निकाले और उसको बिछाना बिछा दिए। बुढ़िया तो हार के घरे ढुकलक और अंधार होए के लाग रहे, से लाई दिया बारलक हार और अपन बियारी तैयार करे लागलक। बुढ़िया थक हार के क्या करती है, अंदर चली जाती है और अंधेरा भी होने लगा था, इसलिए दिया जलाती है और अपना अपन बियारी यानी कि रात का खाना तैयार करने लगती है। तनिक सुस्ताए के बड़ छोड़ा बुढ़िया के पानी मांगलक। थोड़ा सुस्ताते हुए जो बड़ा लड़का था बुढ़िया को पानी मांगता है। चिवड़ा निकलालक, तलेक दियो भाई चिवड़ा खा लें और पानी पी लें। बुढ़िया को पानी मांगता है दोनों भाई। छोटा भाई क्या करता है, बड़ा भाई बुढ़िया को पानी मांगता है और चूड़ा निकालता है और दोनों भाई चूड़ा खाते हैं और पानी पी लेते हैं। छोट भाई गोड़ तो बहुते थक जा रहे से एके मोटरी में मोड़ सिरवा बनालक, गोड़ लंबा करलक, ढलगलक और झुपेक लागलक। छोटा भाई जो बहुत ही ज़्यादा थक गया था, जो मोटरी था उसको सिरहाना बनाता है, तकिया बनाता है और अपना पैर लंबा करता है, ढंग ढलगलक यानी कि लेटता है और वह झुकने लगता है, झपकी लेने लगता है। दादा हार ई देख के उठलक, बुढ़िया का लोटा घुराए देलक, मोटरी झोटरी के ठीक ठाक करलक, एक ठो चादर के डसालक और छोट भाई के हुआ सुताए देलक।
जब बड़ा भाई ये सब देखता है तो उठता है और बुढ़िया का जो लोटा था जिसमें पानी दी थी उसको लौटा देता है। फिर मोटरी झोटरी जो भी था उसको ठीक ठाक करता है और एक चादर को बिछाता है और छोटा भाई को वहाँ सुला देता है। उन्हें बुढ़ियाओ अपन खालक पीलक और बासन बर्तन के सरियालक। उधर बुढ़िया क्या की, अपना खाना पीना की और जो भी बासन बर्तन था उसको सरिया के रख देती है। सेखन तक ले अंधार और बढ़ जा रहे, बुढ़िया कर दिया धीरे धीरे टिम टिम करत रहे। उसके बाद क्या हुआ कि अंधेरा और ज़्यादा बढ़ गया था उसके बाद, और बुढ़िया का जो दिया था वो धीरे धीरे टिम टिम कर रहा था। तलेक और अंधार भेलक और गांव भर सुनसान हो गलक। उसके बाद और अंधेरा हो गया और पूरा गांव क्या हो गया, सुनसान हो गया। सब घर मनक दूरा लाग गेलक, सभी घर का दरवाज़ा क्या हो गया, लग गया। कोनो कोनो घर कर बाती भर कटी कटी दिसत रहे। किसी किसी घर का जो बत्ती था जल रहा था, दिया जल रहा था, वो थोड़ा थोड़ा दिख रहा था। कटी कटी यानी कि थोड़ा थोड़ा दिसत रहे, दिख रहा था। बाहरे तो चुगरी अंधारे अंधार, बाहर क्या था, एकदम घनेरा अंधेरा था। और केकरो तनिको शब्द नहीं सुनात रहे और किसी का थोड़ा सा भी कोई शब्द आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा था। अब बुढ़ियाओ अपन दूरा के बंद करलक, दियो छोड़ा मनक दशा के सोचते सोचते डिसना बिछना करलक और दिया निझा के ढल गलक। अब बुढ़िया क्या की, बुढ़िया भी अपना दरवाज़ा बंद कर देती है और दोनों लड़कों का हालत को सोचते सोचते अपना डिसना बिछना करती है, बिछावन बिछाती है और दिया को निझा देलक यानी कि बुझा देती है। ई घड़ी बड़ छोड़ा nawachand अपन झोरी खोल के का जड़ी बूटी मन के चुन निकलालक और घर के तनिक दूरे खोर में जने ले डहर आवत रहे गाड़ देलक। बड़ा लड़का क्या करता है, nawachand अपनी झोली को खोलता है और उससे कुछ जड़ी बूटी को निकालता है, चुन के निकालता है और घर से थोड़ा दूर जहाँ रास्ता था वहाँ पर क्या करता है, उस जड़ी बूटी को गाड़ देता है और मंत्र भी फूक रखता है। और घूर के भाई हर के उठालक और कहलक, ए भाई भैया ना डरावे। उसके बाद क्या करता है, उस जड़ी बूटी को वहीं पर वो गाड़ देता है और मंत्र मार रखता है और लौट कर आता है और अपना भाई को उठाता है, छोटा भाई को, और क्या कहता है कि मत डरना, अब राक्षस कर आवे के समय भेलक, अब राक्षस का आने का समय हुआ। gopichand कहलक, नी दादा डराबो। gopichand क्या कहता है कि नहीं भैया, मैं नहीं दादा नहीं डरूंगा। सेखन ले तो गोटा चगुर्दी सुनसान हो जाए रहे और धुकाओ नहीं चलत रहे। क्या हो गया उस टाइम तक, क्या था कि पूरा चारों चौहद्दी जो बोलते हैं ना, पूरा चारों चौहद्दी सुनसान हो गया था। तले दूर ले कोनो भयंकर जंतु कर आवे ईसन शब्द सुनालक।
फिर क्या हुआ, थोड़ी देर में कुछ भयंकर जंतु का आने का आवाज़ सुनाई दिया। दियो भाई ओनाय के सुनले तो ठीके राकस कर शब्द रहे, रट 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 साय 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 साय। दोनों भाई ध्यान से सुनते हैं तो ठीक में वो राकस का ही आवाज़ था, रट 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 और साय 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 कर रहा था। बड़ भाई कहलक, लगे भैया अपन खाड़ा फेरी धर, मोहे आपन के धरत हो। बड़ा भाई क्या कहता है, उन लोग के पास एक खाड़ा फेरी था, डंडा था, तो क्या किया, बड़ा भाई कहता है कि ये भैया अपना आप खड़ा फेरी को पकड़िए, मैं भी अपना पकड़ता हूँ। हुने राकस गांव कर खोर तक आए गेलक। उधर राकस क्या थे, गांव तक, गांव के अंदर में पहुंच चुका था। उ दवाई गाड़ल जग ठिठक गेलक, हिने हुने घूर के फिर सुइंग चलक और बुढ़िया कर घर बटे सोझालक। वो राक्षस क्या किया, गांव में जब घुस गया तो वह जो दवाई गाड़ा हुआ था जड़ी बूटी, वहाँ तक जाके रुक गया, एक, एक पल के लिए रुक गया। फिर इधर उधर सूंघने लगा और क्या किया, बुढ़िया के घर तरफ ही चलने लगा। उके आवेक देख के nawachand मंत्र पढ़े पढ़लक की उसको आने के देख के nawachand बड़ा भाई जो था क्या किया, मंत्र पढ़ा। तार पत्थर कर एक ढाबर खाड़ा से ईसन मारो रे राकस की तीन टुकड़ा हो जावे। क्या कह रहे हैं कि तार पत्थर, ताम पत्ता का एक ढाबर खाड़ा से ऐसा मारूंगा राकस कि तुम तीन टुकड़ा हो जाओगे। इस सुन के राकस हुआ से भाग चलक और गांव से निकल गलक। यह मंत्र को सुन के राक्षस जो था वहाँ से भाग निकला और गांव से निकल गया। से रात ऊ और नियालक और सबे मन नगद निंदालन। उस रात को क्या हुआ कि वो दोबारा फिर नहीं लौटा और सब लोग अच्छे से सोए। बिहाने आदमी मन सुत उठ के कहें कि भाई आज रात के तो राकस नहीं आलक और रात सुख में गुजरलक। रात में क्या हुआ कि सभी लोग सो के जब उठे सुबह में तो क्या कर रहे हैं कि भाई आज रात तो राक्षस जो नहीं आया और रात हमारा बहुत ही सुख से गुजरा, सुख शांति से गुजरा। बुढ़िया उठते पिंडा बट हुलकलक तो दियो भाई नगद एकन बसैला है। बुढ़िया तो उठते ही उठते पिंडा की तरफ देखती है तो क्या देखती है कि दोनों भाई अभी नगद बसल हैं, यानी कि दोनों भाई वहाँ मौजूद थे। बुढ़िया पूछलक, का बाबू मन बेसे सुतला कि नहीं डराला। बुढ़िया पूछती है, क्या बाबू लोग तुम लोग अच्छे से सोया, नहीं डराया। बड़ छोड़ा कहला, का डराब, डराए कर कोनो बात नहीं रहे। बड़ा लड़का क्या कहता है कि क्यों नहीं, नहीं डराए, क्या डरना है, डरने का कोई बात नहीं है। हमरे खूब बेस निंदाली। बुढ़िया कहलक, रात भर कोनो गुल नहीं सुनलक। वो लोग क्या कर रहे हैं कि हम लोग अच्छी तरह से सोए। तब बुढ़िया कहती है कि रात भर तुम लोग को कोई आवाज़ सुनाई नहीं दिया, तब तो बाघ धारा राक्षस नहीं आए रहे, तब तो लगता है कि बाघ पकड़ने वाला राक्षस नहीं आया था। तलेक उमन अपन घर कर काम धंधा करे लागल।
तब क्या हुआ कि सभी लोग अपना घर का काम धंधा करने लगे। दियो भाई तो पिंडा में बैस बैसले रहला। दोनों भाई क्या किए, पिंडा में रह गया, पिंडा में अपना डेरा जमा दिया। जेखन बेर तनिक चढ़लक सेखन nawachand बुढ़िया कहलक, ए माय मोर भाई जून अनैत थक जा है। जब थोड़ा सा सूरज क्या हुआ, बेरा चढ़लक मतलब सूरज थोड़ा सा ऊपर हुआ, यानी कि दिन थोड़ा सा आगे बढ़ा, तो nawachand बुढ़िया से कहता है कि ए माँ मोर भाई बहुत ज़्यादा थक गया है, से आज का रात भर हमरे के हियाँ रह देव और कोनो अंदेशा ना करो। क्या कहता है बड़ा भाई कि मेरा छोटा भाई बहुत ही ज़्यादा थक गया है, इसलिए आज रात भर के लिए हम लोग को यहीं रहने दीजिए और कोनो अंदेशा ना करो, यानी कि आप कोई चिंता मत कीजिए कीजिए। बुढ़िया कहलक, ए बाबू अंदेशा कर तो कोनो बात नखे, मगर उ राकस कर जुन डरा है। बुढ़िया कहती है कि चिंता का तो कोई बात नहीं है, लेकिन बस उस राक्षस का डर है। वो काल रात नहीं आलक तो आज रात तो जरूर आवी। क्या कह रही है कि अगर वो कल रात को नहीं आया तो आज रात तो वो जरूर ही आएगा। छोड़ा कहलक, ना डराओ हमरे कोनो नहीं करे। लड़का क्या कहता है, आप मत डरिए, हम लोगों को वो कुछ नहीं करेगा। उमन खूब सुंदर नान चाउर कर भात और राहेर दाल रांधले, सेकर पाछे नहाले धोले और खाए पी के सलतत होले। वो लोग क्या किया दोनों भाई कि नान चाउर कर यानी कि पतला चावल का भात बनाया और राहर दाल को बनाया और उसके बाद खाया पिया और नहा धो के, नहाने धोने के बाद खाना खाया, सतल सलतत होला यानी कि इत्मीनान हुआ। बुढ़ियाओ अपन काम धंधा ले निपट के आलक और उमन से बतियाए लागलक। बुढ़िया भी अपना काम धंधा से निपट के आती है और वो लोग से बात करने लगती है। ए बाबू ई मरलाहा राकस एके रात में सगर राज घूम जाला। क्या कर रही है कि ये मरलाहा राक्षस जो है एक ही रात में पूरा राज घूम जाता है। जेके जेके पावेला सब के खाते जाएला और जिसको जिसको पाता है उसको खाते जाता है। गोटा राज कर आधा आदमी मन के खाए चुक है, पूरा राज्य का आधा आदमी को ये खा चुका है। पता नहीं लागे कि वो कितना बड़का है, पता ही नहीं चलता है कि वह कितना बड़ा है। उकर मारे के राजा हाकिम के खो ढीढ़ नहीं है। उसको मारने में कोई भी राजा हो कि हाकिम हो, किसी का हिम्मत नहीं है। ढीढ़ नहीं है होए यानी कि हिम्मत नहीं होता है उसको मारने का, चाहे वो राजा हो कि हाकिम हो, किसी को भी उस राक्षस को मारने का हिम्मत नहीं होता है। से राजा ढिंढोरा पिटवाए दे है कि जे आदमी राक्षस के मारी से के हम अपन बेटी बिहा देब और अपन आधा राइजो दे देब। इसलिए राजा क्या किया है, ढिंढोरा पिटवा दिया है कि जो आदमी राक्षस को मार गिराएगा उसको हम अपना बेटी से शादी कर देंगे और अपना आधा राजपाट भी दे देंगे। ये बात सुन के दियो भाई कूद उठल, सते की माय।
ये बात सुन के दोनों भाई उठ गए, दौड़ के उठ गए और पूछ रहे हैं कि सत्य की माँ, यानी क्या सच, ये बात सच है? बुढ़िया कहलक सत्य जुन बाबू। बुढ़िया कहती कि सच है बाबू, सच ही बात है, मगर राकेश के मारे केकरो हियाब नहीं होते, लेकिन राक्षस को मारने का किसी को हिम्मत नहीं हो रहा है। nawachand सोचे लागलक कि अगर राजा ई लखे वैध है तो राक्षस के मारे के चाही। nawachand बड़ा भाई था, वो क्या सोचने लगा कि राजा अगर ई लखे वैध है, यानी कि इस तरह का अगर बोला है तो राक्षस को अब मारना चाहिए। वो गांव का दोसर आदमियों मन के ई बारे में पूछलक तो ओहो मन बताला कि बात सत्य है के। वह गांव का दूसरा आदमी सबसे भी ये बात को पूछा कि राजा क्या सचमुच बेटी का ब्याह कर देगा और आधा राज देगा, तो बाकी लोग भी यही बात बताए कि हाँ ये बात सच है। सब तो nawachand gopichand के कहलक भैया तो तनिको ना डराओ, हम ई राक्षस सार के बेगर मारल आगे नहीं जाब। तब बड़ा भाई nawachand gopichand से कहता है कि भाई तुमको बिल्कुल भी नहीं डरना है, हम इस राक्षस को बिना मारे अब आगे नहीं जाएंगे। सांझ खान गांव कर आदमी मन दियो भाई के पीड़ा में देख के बड़ा अचरज कर लें। सांझ के समय में दोनों भाई को जो लोग थे वो पीड़ा में देखे तो बड़ा ही अचरज किए, बड़ा ही अचंभित हुए। ई भकुआ छोड़ा मन का करे पिंडा में डेरा कर रहे हैं। भकुआ यानी कि बुड़बक, ये बुड़बक लोग क्या करने के लिए पिंडा में अपना डेरा रखा है। आज रात के नहीं बाच में, आज रात को ये लोग नहीं बचेंगे, ऐसा गांव वाले कह रहे हैं। उन्हें बड़ छोड़ा ठो दवाई मन के ठीक ठाक करलक और गांव कर चगुर्दी घूम के और देख ताक के आला कि राक्षस कौन बट्टे ले गांव में ढुकेला। जो बड़ा लड़का था वो क्या किया, अपना जो दवाई था, जड़ी बूटी था, उसको ठीक ठाक करता है और गांव के चगुर्दी घूम यानी कि चारों चौहद्दी तरफ से घूम के आ जाता है और देख लेता है कि राक्षस किस तरफ से गांव में घुसता है, ढुके ले यानी कि घुसता है। सेखन तक ले छोट भाई हर भात तियन राइन तैयार कर रहे। तब तक क्या किया, छोटा भाई जो था वो अपना खाना पीना को बना के तैयार कर दिया था। से झटपट खाए पिए दियो भाई तैयार भेलें। फिर क्या हुआ, जल्दी पल्दी खा पी के दोनों भाई तैयार हो गए। भात बियारी कर समय भेलक, अंधार घन होते गेलक आर चारों बट सुनसान डाइब लेलक। भात बियारी यानी कि रात का खाने का समय हुआ, अंधेरा जो था वो घना होते गया और चारों तरफ सुनसान हो गया और सुनसानी घेर लिया, सुनसान हो गया चारों तरफ। तब राकस, तब राकस आवेक लागलक, आज मने मन के आवत है। तब राकस क्या किया, आने लगता है। राकस का आने का टाइम हो गया और वो आने लगता है।
मर रे काइल दू आदमी मन के भेटलो मगर का जानी काइल उ मन खाए के नहीं पारलो। राक्षस अपने आप में बोलते बोलते आ रहा है कि कल हम दो आदमी से मिले थे मगर क्या हुआ पता नहीं कि हम उन लोग को खाने नहीं सके। ऐसा तो मोर कोनो दिन नहीं होए रहे, ऐसा तो मेरा कभी नहीं हुआ था कि हम किसी को खाने नहीं सके थे। से आज जैसे बनी उमन के खाबे करबू। क्या कर रहा है राक्षस कि आज जैसे भी होगा हम उन दोनों को खाएंगे ही। इसन ठान के वो जोर से आवे के लागलक तो और दिन ले पूरे भयानक शब्द होए लागलक। ऐसा जब ठान लिया कि उन दोनों को खाना है तो वह जोर से आने लगा, जोर जोर से आने लगा तो और दिन से भी भयानक आवाज़ आज निकलने लगा। ऐसा मालूम होत रहे कि बड़े बड़े गछ मन साय साय करते उखड़ फेंकात हैं। ऐसा मालूम होने लगा कि बड़ा बड़ा पेड़ जो है से आंधी में उखड़ के फेंका रहा है, ऐसा आवाज़ कर रहा था। उकर दांत मनक सब तो ऐसने बुझात रहे कि कोनो बड़का बोरंडो हरहरा के चल आवत है। उसका दांत ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई बुलडोजर होता है ना, वो चल के आ रहा है, ऐसा उसका आवाज़ कर रहा था दांत। हिने दियो भाई ढाल तलवार लेके तैयार हो गए। राकस दवाई गा, गाड़ल जगह पहुँचलक तो अचके ठहर गेलक। इधर दोनों भाई ढाल और अपना तलवार लेके तैयार हो गए थे। राक्षस जैसे दवाई जहाँ पर गाड़ा हुआ था वहाँ पर पहुँचा तो अचानक ठहर गेलक, रुक गया। कहा कि दवाई कर मारे आँख उकर नींज गेलक। दवा के मारे क्या हुआ, उसका आँख जो है से नींज गेलक, यानी कि आँख बंद हो गया। तैसने nawachand गुइल करके मंत्र पढ़लक। उसी समय क्या किया, nawachand आवाज करते हुए मंत्र को पढ़ता। वही मंत्र एक तार पत्थर एक ढाबर खड़ा से ईसन मारो रे के राकस की तीन खड़ा हो जावे। वही मंत्र को पढ़ता है। ई बात सुन के राकस डरालक, पाछे घुरलक और गांव ले भाग निकललक। ये बात सुनकर राक्षस क्या किया, डर गया और पीछे लौट जाता है और गांव से भाग निकलता है। एहो रात गांव कर आदमी मन चैन से सुइत बिहान कर लें। ये रात भी गांव का आदमी लोग क्या किया, चैन से सोया और सुबह किया। बूढ़ा बूढ़ा आदमी मन तो अनगुथे उठ के बतिया लागल कि ई का बात है के। बूढ़ा बूढ़ा आदमी लोग सुबह उठा जल्दी और बात करने लगे कि ये क्या बात है। जे दिन ले दियो भाई गांव में डेरा कर लें से दिन से रात बड़ा चटक से बीतत है। क्या कह रहे हैं बूढ़ा लोग, जिस दिन से ये दोनों भाई लोग गांव में डेरा किया है उस दिन से हमारा रात बहुत ही अच्छा मज़ेदार बीत रहा है। होई ना होई इमन जरूर कोनो गुनीगन होवाए। क्या कह रहे हैं बूढ़ा लोग कि हो ना हो ये लोग जरूर कोई गुनी आदमी होंगे। जखन दियो भाई सूत उठलें तो सब कोई उमनक आदर मान करे लागले। जब दोनों भाई सो के उठ गए तो जितने भी लोग थे गांव वाले उनका आदर सम्मान करने लगे।
अब दियो भाई कर मन भेलक कि हमरे और थोड़े दिन ई गांव में रहब। फिर दोनों भाई का क्या मन हुआ कि हम लोग और थोड़े दिन इस गांव में रहेंगे। nawachand बुढ़िया के अर्जी करलक कि मैं हमरे के और थोड़े दिन राउर हियाँ रह देव। क्या किया, nawachand बुढ़िया को अर्जी करता है, अर्ज करता है कि माँ, माँ हमको कुछ दिन और यहाँ रहने के लिए दीजिए। बुढ़िया अर्जी मंजूर कर देती है और दियो हुआ रह गए और दोनों वहाँ रहने लगते हैं। हुने राकस गोट रो, गोट रोज उमन के खाए ठिन ठाइन आवत रहे मगर कोनो करे नहीं पारत रहे। उधर राक्षस क्या करता था, रोज दिन वैसा ही ठान के आता था कि आज खाएंगे दोनों भाई को, लेकिन वह कुछ नहीं कर पाता था। पाँच छः दिन में बड़ छोड़ा सब रकम कर जड़ी बूटी के खोज खुजाए के एक बेस दवाई तैयार कर लग। पाँच छः दिन में बड़ा भाई क्या करता है, बड़ा लड़का क्या करता है, रकम रकम का सब तरह का जड़ी बूटी को खोज के निकालता है, जुगाड़ करता है और एक अच्छा सा दवा तैयार करता है। तलक रात के केहू के देखे और जाने के नहीं पाता है, सेखन उ जाके गांव कर बाहरे राकस कर आवे डरे दवाई के गाड़ दिलक। फिर वो क्या करता है, रात को ऐसा समय में जब उसको कोई नहीं देखने सकेगा उस समय वह गांव के बाहर जाता है और राकस यानी कि राक्षस के आने का रास्ता में उस दवाई को क्या कर देता है, गाड़ देता है। राकस कर आवे के बेरा भेलक और उ पहले है लखे तरे ऊपरे दांत करके भारी शब्द करके आवे लागल। फिर क्या हुआ, राक्षस का आने का समय होता है और क्या करता है वह पहले के जैसा ही दांत को ऊपर नीचे और रट रट का आवाज़ करते हुए आने लगता है। जैसे जैसे वो गांव में नचकालक तैसे तैसे उकर मन व्याकुल हो गलक। जैसे जैसे वह गांव के नज़दीक आने लगा उसका मन जो है व्याकुल होने लगा, घबराने लगा। से दवाई से उ दवाई गाड़ल ठिन बौराए लखे पहुँचलक और दवाई के सूंघलक तो होशे उकर बेड़ा गलक। फिर क्या हुआ, वह दवा गाड़ा हुआ के पास बौराल यानी कि पागल के जैसा पहुंचता है और दवाई को सूंघता है तो उसका होश ही बेड़ाए गलक यानी कि उसका होश ही गड़बड़ा जाता है, वह अपना होश खो देता है। तनके देरी में ओहे ठिन घोसराए भेलक, गरज गरज के ढनमनाए फिरलक, तले खुरिया खुरिया के मर गलक। फिर क्या हुआ, थोड़ी ही देर में वहाँ पर क्या किया, वह गिर जाता है और गरज गरज के क्या करता है, लेट के खुरिया मतलब पैर को रगड़ने लगता है ज़मीन में और रगड़ते रगड़ते क्या हो जाता है, वो मर जाता है। गांव कर आदमी मन तो उकर गरजे सुन के घर भीतरे है सन हो गए और सटक रहल। गांव का आदमी लोग उसका गरजने का आवाज़ सुन के तो घर के अंदर में ही सन हो गया था और वो लोग एकदम चिपक गया था, दुबक गया था। मगर दियो भाई तुरते गेले और राकस के मारल पाए के उकर नाक कान जीभ और अंगरू मन के काट लें। फिर क्या हुआ कि तुरंत ही क्या किया, दोनों भाई वहाँ पर राक्षस के पास गया और उसको मरा हुआ पाकर उसका नाक कान और जीभ और अंगुली को काट दिया।
आँख मन के गोइज निकलालें और सबके झोरी में राख के चुपचाप डेरा अपन घुरलें और सुत रहलें। क्या किए, आँख लोग को गोइज निकला यानी कि आँख को कूच के निकाल दिया और सब के झोली में रख दिया, सबको झोली में रखा और चुपचाप क्या किया, अपना डेरा में लौट आया और सो गया। दूसर दिन बिहाने एगो कुम्हार चेरू तावा और गगरी मन के बोह के हार ओहे डहर होए के पैठ में बेचे जात रहे तो दूर ले राकस के मरल और कुदाल देखलक। दूसरा दिन क्या हुआ, एक कुम्हार था जो कि अपना तावा और घड़ा को ढो के क्या कर रहा था, उसी रास्ते से पैठ में यानी कि बाजार में बेचने के लिए जा रहा था। तो दूर से क्या किया, राक्षस को मरा हुआ और जमा देखा, मरा हुआ जमा देखा, कुदाल यानी कि जमा हुआ देखा। शिव से वो भाड़ा गगरी मन के बीग दिलक। तो वो क्या किया, अपना जो भी घड़ा उड़ा था उसका, उसको वह फेंक देता है। बहिंगा अपन के झपटलक और मरल राक्षस के कोनो कपारे ढांगे ढांगे ढेढ़ा हेलक। बहिंगा जो होता है जिसमें जैसे धान उन बोते हैं या कोई भी सामान को लकड़ी का कंधा में जिसको ढोते हैं, उसी से क्या किया, उसी से राक्षस को, मरा हुआ राक्षस को एकदम ढेढ़ाने लगता है, यानी कि खूब जोर से पीटने लगता है। और पीट पीट के गुलगुल कर दिलक। राक्षस को पीट के क्या कर दिया, गुलगुल मतलब एकदम गीला, हलवा नहीं बोलते हैं, पीट पीट के हलवा कर दिया। तलक दोसर पेठियार मन आए जुमले और मरल राक्षस के देख के भकुआ गए। फिर क्या हुआ, उसका दूसरा जो भी गांव का जो बाजार लोग था, पेठियार मन और बाजारू लोग था, बाजार जाने वाला लोग था, वो लोग जमा होता है और मरल, मरा हुआ राक्षस को देख के वो लोग भकुआ जाता है। तुरंत बात फैल गेलक और राज भर में डाँव डाँव हो गेलक कि एगो कुम्हार अपन बहिंगा से राक्षस के ढेढ़ाए मोरालक और राज के राक्षस कर आफत से बचालक। तुरंत गांव में डाँव डाँव हो गेलक मतलब हल्ला हो गया कि एक कुम्हार अपना बहिंगा से, मतलब वही लकड़ी का ढोने वाला था, से क्या किया, राक्षस को, राक्षस को मार दिया है और राज को, रा, पूरे राज्य को आफत से बचा दिया। राजा ये बात सुन के निहायत सुख भेलक और कुम्हार के बुलाए भेजलक। राजा इस बात को सुनते हैं और बहुत ही निहायत सुख भेलक, खुश हुए और कुम्हार को बुलाने के लिए भेजते हैं। कुम्हार राज दरबार में पहुंचलक और बात बनाए बनाए के अपन बहादुरी और राक्षस के मारे कर बात राजा के सुनालक। कुम्हार क्या किया, राज दरबार में पहुंचता है और बात को बना बना के एकदम बढ़ा चढ़ा के अपना बहादुरी का बात और राक्षस को, राक्षस को मारने का बात को राजा को सुनाता है। राजा और दरबारी कुम्हार कर बात सुन के और राक्षस के लोथ के दे के अचरज करे लागल। राजा भी और उसका दरबारी लोग कुम्हार का बात सुन के और राक्षस का लोथ, राक्षस का जो शरीर को मार मार के वो हलवा कर दिया था, उसको देख के दोनों अचरज, सबको ही अचरज करने लगे, राजा और उसका दरबारी लोग। चारों बट कुम्हार कर बड़ाई होए लागल। चारों तरफ क्या हुआ, कुम्हार का बड़ाई होने लगा। कुम्हार कहलक, महाराज अब राउर वादा लखे मोके इनाम मिले के चाहिए। अब कुम्हार क्या कहता है कि महाराज आप जो वादा किए थे उसके हिसाब से अब हमको इनाम मिलना चाहिए।
राजा तुरते फिर ढिंढोरा पिटवाए देलक कि हम फलना तारीख के फलना कुम्हार से आपन वचन लखे आपन बेटी और आधा राज देव। राजा तुरंत क्या करता है, ढिंढोरा पिटवा देता है कि हम फला तारीख को फला कुम्हार के साथ अपना वचन जो दिए थे उसी वचन के हिसाब से अपना बेटी का विवाह कुम्हार से कर देंगे और उसको आधा राज देंगे। हुकुम होते सात आदमी मन गोटा हुकुम होते सात आदमी मन गोटा नगर कर सड़क महल मंदिर और दरबार के सिंगरायक और बिहा का तैयारी करे लागल। जैसे ही राजा ये हुक्म देते हैं कि पूरे आदमी लोग क्या करता है, पूरा नगर का सड़क को, महल को, मंदिर को और दरबार को सिंगराए लागल, यानी कि उसको सजाने लगे और बिहा शादी का तैयारी करने लगे। बिहा का दिन आलक तो महल और दरबार आदमी मन से खचाखच भर गलक। शादी का जब दिन आया तो महल जो है और दरबार जो है आदमी से खचाखच भर गया था। वो दियो छोड़ा मन आलाय राजकुंवारी और कुम्हार कर तो अनगुते हरदी चढ़ला। वो दोनों लड़का भी महल में आता है शादी के दिन और राजकुमारी का और कुम्हार का क्या हुआ, अनगुते यानी कि सुबह ही हल्दी चढ़ता है। अनगुते कहते हैं सुबह ही को। जखन बिहा कर लगन कर समय होलक तो राजा मंत्री ब्राह्मण पुरोहित और सब मुद मुद आदमी मन मड़वा में पहुँचल। जब विवाह का समय होता है, लगन का समय होता है, तो राजा मंत्री और ब्राह्मण और पुरोहित सब जो मुख्य मुख्य आदमी लोग थे वो लोग मड़वा में पहुँचते हैं। मड़वा विवाह का स्थान होता है, उसको मड़वा कहते हैं, वहाँ पहुँचते हैं। सेह खन nawachand उठ के सवाल करला कि का जानी राकस के कोई कुम्हार मायर है। उसी समय बड़ा भाई जो nawachand था वो उठता है और सवाल करता है, का जानी राकस के के कुम्हार मायर है। क्या कहता है कि क्या जानी कि राक्षस को, राक्षस को यही कुम्हार मारा है कि कोई दूसरा आदमी मारा है, कि कोई दूसरा आदमी मार है। बड़ा भाई क्या कहता है कि कौन जान रहा है कि राक्षस को कुम्हार ही मारा है कि कोई दूसरा आदमी मारा है। सही बात कर तदारुक करल बिगर उके रानी बेटी कर बिहा नी देख चाहे। सो क्या कह रहे हैं कि इस बात का तदारुक यानी कि तहकीक किए बिना, इस बात का जांच पड़ताल किए बिना रानी बेटी का ब्याह नहीं कर देना चाहिए। अगर कुम्हार राक्षस के सते मायर होवे तो, अगर कुम्हार राक्षस को सच में मारा होगा तो सबूत देखा। अगर कुम्हार राक्षस को सच में मारा है तो उसको सबूत देना होगा। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही लंबा हो जा रहा है, इसको हम दो पार्ट में करेंगे। ये पार्ट वन हुआ और आने वाला वीडियो इसका पार्ट टू होगा। तब तक के लिए आप सबसे हम विदा चाहते हैं। Thanks for watching.